Hello DA students, welcome back to Organized Knowledge Channel आज की वीडियो में बच्चो करेंगे हम discuss worksheet number 31 for class 8 English subject की worksheet है जो आपके लिए 27 January 2021 के लिए schedule की गई है ये जो worksheet है आपकी इसमें हम कुछ task आपको दिये गई है ठीके इनमें आपको complete करना है, कुछ fill-ups है और कुछ आपको last में फिर से fill-ups दिये गई है जो हमें आपर complete करने है so work sheet शुरू करने से पहले बेटे प्ली चैनल को subscribe कर लिजे and bell icon को भी प्रेस कर लिजे ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की notification मिलती रही so let's start lesson, this is Jory, font हम continue करेंगे ठीके, 8 ask दिया गया है इसे कौन से words है, जो Jory को describe कर रही है look up the dictionary for words which you are not sure of use words from the list to complete the sentence below अगर आपको कोई word नहीं आते हैं तो आप dictionary के help ले सकते हैं और आपको यहाँ पर नीचे जो sentence given है इसको complete करना है so देखे, first क्या है, kind hearted यानि जो दयालू होता है, scary यानि डरा हुआ careless जिसको जो care ही नहीं करता है heartless भी कुछ ऐसा ही है कि जो बिल्कुल ही डरपोक है sensitive जो बहुत ज्यादा sensitive है ठीक है ना, समीदना यह ज्यादा है responsible यानि जिम्मेदार है तो अब आपको बताना है कि Jory के अंदर इसमें कौन कौन सी जो है आपर qualities है I think that Jory was kind-hearted तो देखे kind-hearted हो गया उसके बाद क्या करेंगे scary तो यह नहीं है careless भी नहीं है Jory heartless भी नहीं है Jory क्या है sensitive है जो बहुत sensitive है उसको यह लग रहा है कि पतानी phone का क्या हुआ होगा जब उसकी mother उस नोने जो mother की death हो गई and also responsible तो क्या लिख देंगे यहाँ पर responsible ठीक है तो दोनों जो है यहाँ पर आप फिल कर देंगे Jory I think that Jory was kind-hearted sensitive and responsible तो यह जो है आपके दोनों इसमें answer आजाएंगे next करते हैं B part who said the following lines in the lesson this is Jory phone किसने कहा यह this is Jory phone तो क्या है यह है Jory का phone है write your answer in the blanks below तो आपको जो है बताना है कि यह words किसने कहे you are smarter than boys of your age तुम जो है अपनी age के boys में ज़्यादा smart हो तो यह words किसने कहे थे यह words Penny ने कहे ठीक है Penny कौन है Penny जो है Jory के father है next देखे nothing in the world comes quite free कुछ भी इस दुनिया में free नहीं मिलता तो यह बात किसने कही थी यह बात Doc Wilson जो की डॉक्टर थे उनके घर पे आये वहे थे उन्होंने यह बात कही कि nothing in the world comes quite free next देखे but I am afraid to leave you boy यह किसने कहे थे बिटवर्ट यह जो है कहे थे Millville ने जब Millville जो है उनके साथ चाने के लिए कह रहा था और फिर जब जोड़ी ने कहा कि वो फॉन को ढूंड लेगा सर्च कर लेगा और वो Millville को वापिस बेज रहा था तब Millville ने यह जो है उसको कहे थे कि but I am afraid to leave you boy कि मैं जो है तुम्हें छोड़ते हुए अके लिए छोड़ते हुए डर लग रहा है तो यह answer दिये गए है आप इनको fill कर लेंगे next देखें आप इसको लिखेंगे कैसे आप यह पहले sentence लिख लीजिए उसके सामने आप लिख दीजिए ठीके ऐसे ही cloud बना के c part दिया गया है देखें c part जो है काफी इसमें fill ups दिये गए है तो आपको यहाँ पर कैसे करना है मैंने इसमें आपके लिए highlight जो है यहाँ पर कर दिया है जो red में highlight है वो इन सबके answer है तो हम इनको discuss करेंगे साथ में answer जो है इनके given है first देखें jody's father was bitten by a rattle jody's father जो है उनको काट लिया था किसने rattle snake तो answer क्या रहेगा dog और snake आपको option दिया गया है so jody's father was bitten by a rattle snake तो इसमें क्या आ जाएगा snake आ जाएगा so he killed a dog तो इसमें क्या आ जाएगा killed a dog उनको को मारा था dog को मारा था तो यह dog जो है इसमें answer रहेगा आपका dog dog to save himself from the poison तो इसमें क्या आ जाएगा poison आ जाएगा okay so उनको इसको मारा dog को मारा poison जो है उसको उससे अपने आपको बच्छाने के लिए next देखे second दिया गया है penny could not say dash to jody's idea of bringing the phone home as it would be dash to live it to starve तो यहाँ पर क्या करेंगी penny could not say no उसने penny जो है उसके father ने उसको no नहीं कहा उसके idea को ठीके कि phone को उसने घर लाने के लिए permission दे दी and it would be very ungrateful कि उसने कहा कि यह बहुत ही ungrateful होगा उसको जो हैसे bouquet छोड़ देना तो इसमें क्या आ जाएगा second में ungrateful होगा और first में आ जाएगा no third करेंगे joddy's mother dash with surprise joddy की जो mother थी वो gasp ठीके इसमें क्या आ जाएगा joddy's mother gasp with surprise वो surprise हो गई एकदम because she was worried happy और worried आपको option दिये गई है इसमें क्या जाएगा worried आएगा about the expenses to take care of the phone क्योंकि वो worried थी कि अगर वो phone को घर लेकर आता है तो उसके लिए जो expenses होंगे उनको लेकर वो worried थी चिंता में थी number four करेंगे joddy went with dash to bring the phone home joddy जो है किसके साथ गया phone को घर लाने के लिए milville या doc wilson तो किसके साथ गया था milville के साथ गया था so इसमें आ जाएगा milville next fifth है joddy didn't want milville to come with him because of two reasons joddy नहीं चाता था कि milville उसके साथ आए उसके दो reason थी first क्या था if the phone was dash अगर phone जो है वो क्या है dead या alive option है तो क्या आएगा dead कि अगर phone जो है वो dead है यानि वो अगर मरा हुआ मिलता है और could not be found या वो मिलता ही नहीं है so he could not have his disappointment आपको दिया गया happiness or disappointment यानि अगर वो मरा हुआ मिलता है या नहीं मिलता है तो joddy जो हो बहुत disappoint हो जाएगा और उसके disappointment वो जो है वो नहीं चाता था कि कोई देखे तो इसमें आएगा dead और इसमें आएगा disappointment second reason क्या था if the phone ठीके if the phone was there अगर उसको phone मिलता है answer phone होगा first me the meeting would be so lovely meeting कैसी होगी meeting would be so lovely बहुत meeting जो उसकी lovely होगी जब वो से मिलेगा and so so secret that he could not इसमें क्या आएगा secret इसमें आजाएगा secret that he could not share it कि वो अपनी वो जो lovely meeting है वो secret है वो उसकी happiness है वो भी किसी के साथ share करना नहीं चाहता था next एक ही number six है milville was afraid to live jody alone milville जो है वो jody को अकेला भी नहीं छोड़ना चाहता था because he was scared if jody got dash or got dash by a snake कि वो डरा हुआ था कि अगर jody jody got lost ठीके lost और angry का option दिया है तो क्या आएगा इसमें lost आएगा that if jody got lost or got bitten by a snake annexious और bitten का option है आपके पास बुच्चो तो इसमें क्या आएगा bitten by a snake okay so इसलिए वो उसको अकेला नहीं छोड़ना चाहता था उसको डर था कि कहीं ये खो जाए या इसको snake bite कर ले seventh है jody had come to the place where jody has come to the place where dash there were large trees to the place वो वहा गया जहां पर उसने phone को last time देखा था so he had seen the phone जहां उसने phone को देखा था next number eight jody was filled with emotions okay after he found the phone jody जो है वो emotions से भर गया after he found the phone जब उसको phone मिला when he stroked its neck the touch made him जब उसने उसकी neck को जो है stroke किया पकड़ा तो the touch made him delirious यानि उसको एक्दम से वो जो है बहुत है happy हो गया बहुत ही जैसे उसको बहुत कुछ मिल गया तो उसके लिए क्या यूश करेंगे है delirious when he realized that it was his phone now अब उसने जब महसूस किया कि यह phone जो उसको मिल गया है और वो उसके पास है okay he was light-headed with his with his joy okay तो वो बहुत खुश हो गया ठीके तो इसमें आएगा first में आएगा delirious second में आएगा joy next करेंगे number 9 finally he brought the phone into the house last में वो किसको ले आया phone को घर ले आया तो phone आएगा last number 10 he took it to the वो कहां लेके गया उसको वो लेके गया उसको kitchen या bedroom में तो bedroom में जहां पाज उसके father लेटे हुए थे वहाँ पर उसको लेकी गया so he took it to the bedroom okay and fed it with milk by his fingers okay किसे उसने जो है by dipping dipping और hurting दिया गया है so it with milk by dipping तो इसमें आ जाएगा dipping इसमें dipping his fingers in the milk and thrusting them into the phone mouth उसने dip करके finger अपनी milk को ये अंदर और उसको जो है phone को पिलाया he looked after it like a dash okay तो उसने उसकी care किसकी care उसकी mother की तरह की okay बिटा किसकी तरह की उसकी mother जैसे mother जो है बच्चे को खाना खिलाती अपने हाथों से तो इसी तरह जो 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 आड़ी है तो ये थी बच्चो आपकी आज की विटा इंगलिस की वोक्षीट I hope आपको वोक्षीट क्लियर है कोई डाउट है आप comment section में पूछ लीजिए and अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share कीजिए and and thanks for watching have a nice day